ठीक है। Thank you Shruti Dokania for reminding me कि मुझे रिकॉर्डिंग पर डालना। ऑल राइट सो अब हम लोग क्या कर रहे थे यहाँ पर? जस्ट अ सेकेंड अब हम लोग यहाँ पर चैप्टर टू को लास्ट संडे हमने शुरू किया था। मैंने आप सबसे रिक्वेस्ट भी किया था कि जो हमने लास्ट संडे किया है 2.1 और 2.2 ये दो अनमोल रतन, ठीक है? ये दो श्लोकास को आप एक बार सेल्फ रीड करके आइएगा। तो प्लीज़ सच सच बताइए it's okay अगर किसी का नहीं बन पाया, किस किसने रीड किया है? Raise your hands it's okay अगर नहीं भी कर पाए तो कोई दिक्कत नहीं है। ओके, ठीक है। Thank you दिशा जी। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग देखिए there is मैं मैंने पिछले तीन चार sessions में भी इस चीज़ को रिपीट किया है कि सेल्फ रीडिंग करना पड़ेगा ठीक है? हम लोग सबको जैसे हम लोग कोर्सेज करते थे पहले बचपन में भगवत गीता के ऊपर उसमें भी हमको यही बताया गया कि जब तक आपने खुद बैठकर अपने आप अकेले में रीड नहीं किया you cannot claim कि आपका रीडिंग हो गया। And the same thing goes for chapter one जिसके बारे में मैंने बोला है आपको। अब चैप्टर वन में फोर्टी सिक्स श्लोकास है आप फिगर आउट कर लीजिए आपको कैसे करना है। अगर आप हर दिन सिर्फ़ दो श्लोकास करते हैं चैप्टर वन के, बस दो श्लोकास, मुझे ऐसा लगता है कि एक माला से भी कम टाइम लगता है वो दो श्लोकास करने में आपको। तो आपका ट्वेंटी थ्री डेज़ में मतलब लगभग तीन हफ़्ते में आपका चैप्टर वन का रीडिंग खत्म हो गया। आपने दिन का सिर्फ़ पाँच मिनट दिया और आपका तीन हफ़्ते में खत्म हो गया। तो it's very easy ठीक है? मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी लोगों का चैप्टर वन रीडिंग नहीं हुआ है। आप लोग, मुझे ऐसा लगता है काफ़ी स्पेशल है, क्योंकि आप लोग अपना संडे का टाइम मौज मस्ती करने के जगह, क्योंकि आजकल पढ़ाई में भी बहुत हेक्टिक होता है, ट्यूशंस का अलग हेडेक होता है, फिर भी आप लोग आते हो। That is why इसीलिए all credit goes to you कि आज एक साल हो गया अगर आप लोग आ ही रहे अपने आप को इन्वेस्ट कर ही रहे हैं तो प्लीज़ हंड्रेड परसेंट दीजिए ना। क्यों अब इसको अधूरा क्यों छोड़ना है? ठीक है? सो पाँच मिनट लगेगा, तीन हफ़्ता का टाइम लीजिए, चैप्टर वन का रीडिंग कंप्लीट करिए। रहा बात जो अब हम लोग चैप्टर टू कर रहे हैं, एवरी संडे आप मतलब जस्ट बिफोर that session आप अगर आप रीड करेंगे तो आपका रिकैप हो जाएगा। And you will enter the session with confidence to answer us also ठीक है? सो, मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज़ सेल्फ रीडिंग को आप भूल मत जाइएगा। Okay thank you Disha ji. अब हमने चैप्टर वन पे देखा था लास्ट में that Arjun was crying out of compassion अब उनका मनोबल गिर गया था और इस पॉइंट पे हमारा चैप्टर टू शुरू हुआ था। हमने सबसे पहले ये श्लोका किया था जिसमें संजय बता रहे हैं। संजय किनको बता रहे हैं? Anyone raise your hands Sanjay Bhagavad Gita किनको रिसाइट कर रहे हैं? ऋत्वी गोयल।
Hare Krishna प्रभु जी अ, संजय अर्जुन को बता रहे हैं भगवत गीता।
संजय अर्जुन को बता रहे भगवत गीता। अर्जुन और कृष्ण बैटल फ़ील्ड में है, ठीक है? हमारे भगवत गीता में चार लोगों ने श्लोक बोले हैं, जिसमें अर्जुन और कृष्ण तो बैटल फ़ील्ड में है। संजय जी महल में बैठे हैं, बट वो किनको बता रहे हैं? कोई बात नहीं thank you for trying Rudra Bansal.
Hare Krishna Prabhu ji अ, संजय जी धृतरा महाराज धृतराष्ट्र को बता रहे हैं।
ठीक है correct thank you so much thank you Rutvi ji and Rudra ji for trying तो जैसा कि हमको पता है, भगवान कृष्णा और अर्जुन, ये दो व्यक्ति जो है वो बैटल फ़ील्ड में है। इन दो के अलावा और दो लोग हैं जिनके डायलॉग्स या जिनके कहे हुए श्लोकास यहाँ पर मेंशन्ड है। That is Sanjay जो नरेट कर रहे हैं किनको? किंग धृतराष्ट्र को because वो ब्लाइंड थे, ठीक है? सो वो जाके लड़ नहीं सकते। एक्चुअली तो वो राजा है, उनको लड़ने का नियम था बट वो ब्लाइंड है तो वो घर अपने महल में है। उनके कोर्ट यार्ड में उनके जो एडवाइजर है संजय जी, उनके पास दिव्य शक्ति थी through Ved Vyas who is the writer of Bhagavad Gita. So Sanjay could यहाँ बैठे बैठे वो एनविजन कर सकते हैं क्या चल रहा है। जैसे आपको आपके टीवी में इंडिया पाकिस्तान का मैच दिखा होगा, जो यहाँ पर नहीं चल रहा था, अलग ही जगह हो रहा था, वैसे ही। ठीक है जी। अब यहाँ पर संजय जी शुरुआत कर रहे हैं in 2.1 that seeing Arjuna full of compassion, his mind depressed, his eyes full of tears, अश्रु पूर्ण अकुला, आँखों में आँसू आ गए हैं। मधुसूदन मतलब जो डीमंस को मारते हैं, जैसे उन्होंने मधु नाम के एक डीमन को वध किया था, कृष्णा ने फॉलोइंग वर्ड्स बोले। इसके परपट में हमको प्रभुपाद जी के थ्रू पता चलता है that the एक लाइन था, अगर आपको याद हो, ठीक है, कि जो कपड़ा है, एक ड्राउनिंग मैन का ड्रेस, उसके लिए लैमेंटेशन होना इज़ पॉइंटलेस. जब एक कोई व्यक्ति डूब रहा है, आपको उस व्यक्ति की शरीर, उसकी जान को बचाना है, उसके कपड़ों के प्रति अटैचमेंट होना इज़ व्यर्थ, इज़ यूजलेस, ठीक है। वही मेंटेलिटी हमको रखना चाहिए when we are living our life, कि हमारा ये जो आउटवर्ड ड्रेस है ये कपड़े के समान ही है, हमारा रियल आइडेंटिटी हमारा वो आत्मा है, हमारा सोल है, ठीक है। That analogy Krishna will give him here कि we are the spirit soul, a part and parcel of the Lord. हमारे अंदर वो आत्मा है जो हमको कॉन्शियसनेस रखता है। एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, हम बच्चों के नजर से दुनिया को देखते हैं तो बहुत पेक्यूलियर विजन मिलता है हमको। तो एक कहानी थी कि एक बार एक फैमिली थी जहाँ पे डेथ हो गई है, ठीक है, एक बहुत ही बूढ़े व्यक्ति की, और उनके फैमिली मेंबर्स उनको, जैसे बिस्तर में उनका डेड बॉडी जो है वो लेटा है, एक बूढ़ा व्यक्ति है, उनका फैमिली मेंबर्स उनको सराउंड करके रखा है, काफी रिच फैमिली है, and they are mourning his loss.
तो उस, उसका जो पोता है, बहुत छोटा बच्चा है, उनको कुछ नहीं पता। वो पोता रूम में आके देखता है कि ये कौन है, मतलब इनको क्या हो गया, ठीक है? तो बोलते वो दादाजी है, अब दादाजी नहीं रहे। तो बच्चा पूछता है, बट दादाजी तो मेरे सामने ही है, क्या मतलब नहीं रहे वो, ठीक है? जो शरीर में उनका रोज देखता हूँ, बिस्तर में सो रहे होते हैं, वही अभी भी पड़ा है यहाँ पर, नहीं रहे मतलब क्या? I can see his body in front of my eyes. तो क्या चला गया कि वो नहीं रहे? उनका कॉन्शियसनेस चला गया, उनका वो सोल चला गया। सोल कैरीज our consciousness, ठीक है? जैसे हम लोग देखते हैं कोई रिमोट है, एक टीवी का रिमोट हो गया, तो रिमोट के अंदर बैटरी होता है ना, वो बैटरी खत्म तो रिमोट आप यूज नहीं कर पाओगे। आपको दिख रहा है कि वो रिमोट है बट वो फंक्शन नहीं करेगा। दैट बैटरी इज लाइक, वो बैटरी उसको चार्ज कर रहा है। तो हमारा सोल, हम सोल जो है हमारे कॉन्शियसनेस के थ्रू हम इस बॉडी को चार्ज रखते हैं। मैं बात कर रहा हूँ, हम देख रहे हैं, हम सुन रहे हैं, हम सांस ले रहे हैं, सब कुछ। ये रहा सोल जो हमारे मृत्यु होने पे बॉडी को छोड़ देता है, ठीक है? जैसे हम हर सुबह अपना कपड़ा चेंज करते हैं, फिर वो दूसरा कपड़ा हम लोग पहन लेते हैं, दूसरे बॉडी में चला जाता है। तो इस उदाहरण को कृष्ण देंगे आगे कि अर्जुन तुम लड़ो, बिकॉज तुम्हारे जो रिलेटिव्स के लॉस के लिए तुम दुखी हो रहे हो, वो एक्चुअली में वो शरीर है ही नहीं। Even if you kill them, they will actually go to higher planets, because वो एक क्षत्रिय अपनी ड्यूटी करते करते उन्होंने अपना देह को त्याग किया है। सो, किसी भी केस में तुम्हारे लिए लॉस नहीं है, बिकॉज तुम्हारे अपने कभी मरने वाले ही नहीं है, वो कभी मर ही नहीं सकते। हम कभी मर ही नहीं सकते बिकॉज हम लोग सोल है और सोल इटर्नल है, ठीक है? ऑल राइट, तो फिर सेकंड श्लोक हमने लास्ट टाइम किया था जो बहुत ही एक्सटेंसिव था, जिसमें हमें भगवान कृष्ण के द्वारा उच्चारण किया सबसे पहला श्लोक फाइनली मिला। और वो यही पूछते हैं, सबसे पहला वर्ड कुता, सबसे पहला वर्ड भगवान का कुता मतलब वेयर फ्रॉम, कहाँ से। कुता का मतलब होता है कि कहाँ से। अर्जुन, कहाँ से ये इम्प्योरिटीज तुम्हारे अंदर आ गई है? जिस व्यक्ति को जीवन का वैल्यू पता है वो इस तरह की बातें नहीं करता है। ये बहुत नीच, नीचे की बातें हैं, ये इंफीरियर बातें हैं। And this things do not lead to higher planets. तुम अभी हमने ये फोटो में क्या देखा, अगर क्षत्रिय क्षत्रिय मर भी जाता है बैटल फील्ड में तो वो हायर प्लेनेट जाता है, पर तुम जैसी बातें कर रहे हो उससे इनफेमी होगा, उससे तुम गलत एग्जाम्पल बन के रह जाओगे सोसाइटी के लिए, ठीक है। हमने उस श्लोका को पर्पट को समझने के लिए तीन कहानियां ली थी। सबसे पहले हमने लिया इस्माइल कोयला, ठीक है, जो एक हेडलाइट बन के आ रहा है ट्रेन का। हमने सबसे पहले देखा कि ये उसकी दांत की रोशनी है। बाद में हमको पता चला कि वो एक ट्रेन है, जब और करीब आता है वो। फिर हमको पता चला कि ये बस एक ट्रेन नहीं है, इस ट्रेन के अंदर पैसेंजर्स है जो ट्रैवलिंग कर रहे हैं। ये पहला एग्जाम्पल था। सेकेंड एग्जाम्पल हमने शिमला का लिया था कि आप जब गाड़ी से एंटर कर रहे हैं शिमला की पहाड़ियों में, सबसे पहले तो दूर से आपको बस पहाड़ और झील दिखेंगी, थोड़ा फॉगी दिखेगा। थोड़ा पास आएंगे तो आपको बिल्डिंग्स दिखेंगे।
फिर उस बिल्डिंग्स में आपको दिखेगा कि ये फलाना स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, पुलिस स्टेशन के अंदर इंसान है, शिमला में रहने वाले वासी है जो रहते हैं, वो इस शहर को बनाते हैं, ठीक है। थर्ड एग्जाम्पल हमने लिया था कि एक बच्ची है जिसको बहुत धूप गिर रहा है उसके ऊपर, ठीक है, और उसको ऐसा लगता है कि जो ये सनशाइन है, सन लाइट है, सन रेज है, यही सन है, बस दैट दैट इज सन, ठीक है। और उनकी जो माँ है जो उनको प्रोटेक्ट कर रही होगी, उनको पता होगा कि नहीं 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 नहीं, सन एक्चुअली एक प्लेनेट है या एक स्टार है, सन एक सेलेस्टियल बॉडी है जिससे सनलाइट एमिट हो रही है, ठीक है। So there is something else to it. लेकिन वैदिक स्क्रिप्चर्स को जो पढ़ते हैं ब्राह्मण, उनको अब ये भी पता चल गया है कि सन एक अलग एक अपनी दुनिया है, जैसे अर्थ है, वहां पे भी जीव जंतु है जिनकी बॉडी अडेप्टेबल है वहां के एनवायरनमेंट को, ठीक है। तो सन में लिविंग एंटिटीज की प्रेजेंस है और सन की अपनी एक राजा भी है, एक एडमिनिस्ट्रेशन भी है, द सन गॉड, सूर्य देवता, ठीक है। तो there are three levels of understanding at every step. गलत कोई भी नहीं था, ठीक है। अगर आप बोलोगे कि ये हेडलाइट है तो गलत तो नहीं था, ये हेडलाइट थी, ट्रेन की थी, आपको बाद में पता चला, ठीक है। तो ये गलत नहीं था कि पहाड़ है, पहाड़ तो सच में है, लेकिन पहाड़ में बिल्डिंग है, बिल्डिंग भी सच में है, वो भी गलत नहीं है, बट अधूरा है। क्यों? क्योंकि पूरा क्या होगा जब तब आप जब आप ये जानेंगे कि उसमें इंसान है। वैसे ही ये बच्ची का सोचना that sunshine is a part of sun, it's not wrong but it's incomplete, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पर हाईलाइटेड पार्ट प्लीज पढ़िए, एब्सोल्यूट ट्रूथ मतलब परम सत्य भगवान can be realised in three phases. सबसे पहला सीढ़ी था ब्राह्मण, जो सिर्फ रोशनी होती है, ठीक है। सेकंड है परमात्मा, जो लोकलाइज्ड अधूरी है, हमारे हृदय में जो भगवान है परमात्मा, उनको ही हम सब कुछ मान लेते हैं। थर्ड जो है दैट इज भगवान, the supreme personality of Godhead. आगे हमने ये देखा था कि अब शुरू में तीन कहानी हमने बहुत सिंपल एग्जांपल्स लिए, अब हम मेन तथ्य पे आते हैं। हमने ये समझा था कि ये फोटो है, इसका three fourth seventy five percent ऊपर आपको दिख रहा है रियल वर्ल्ड, ठीक है, और इसका एग्जैक्ट रिफ्लेक्शन आपको नीचे मिल रहा है, एक चौथाई पार्ट। इसी तरह से हमारा जगत है, जो ऊपर थ्री फोर्थ है that is the spiritual world, और नीचे one fourth is just a reflection. Reflection in the sense वो फेक भी है और वो उल्टा भी है, फेक भी है एंड ऑपोजिट भी है of the real spiritual world, and of course it's temporary. तो यहाँ पर क्या होता है कि जो ब्रह्मवादी थे पहला सीढ़ी, वो ब्रह्म ज्योति तक रह जाते हैं। जो परमात्मावादी थे वो जिस भगवान के फीचर को मानते हैं, जैसे कोई नरसिंह देव, कोई गौतम बुद्ध, वो उनके प्लैनेट्स में चले जाते हैं। They are innumerable planets here. और जो भगवान को थर्ड सीढ़ी पे आके एज भगवान मानते हैं, that is Lord Shri Krishna himself, they go to the Golok Dham. और इस यहाँ पर sun, moon, stars, electricity, you know, Havells का लाइट, सिस्का का लाइट, कुछ नहीं चाहिए। यहाँ पे लाइट जो है, कैंडल, कुछ भी नहीं चाहिए।
भगवान की अपनी शरीर से यहाँ पर लाइट एमिट हो रही है। यही लाइट की रेज पूरे स्पिरिचुअल प्लेनेट को एमिट कर रही है। और जो ब्रह्म ज्योति में हमको दिखता है, ये भगवान की वही लाइट है जो उनके शरीर से एमिट हो रही है। ठीक है? यहाँ पर हमको सन, मून और ऐसे आर्टिफिशियल चीज़ें चाहिए, बट ऊपर नहीं। तो ब्रह्म ज्योति मतलब भगवान के वहाँ से जो लाइट, जैसे ट्रेन की हेडलाइट को ही अगर आप ट्रेन समझेंगे तो कितना अधूरा है वो, वैसे ही है ब्रह्म ज्योति का कंसेप्शन। अब क्यों इतना मैं ब्रह्म ज्योति के बारे में बोल रहा हूँ? क्योंकि हमको ऐसा लग रहा होगा कि भगवान कृष्ण सब कुछ है, बट आज के डेट में भी 90% समाज जो भगवान में मानता है, एथिस्ट, सॉरी थीस्ट, कुछ लोग तो भगवान में मानने को ही रेडी नहीं है, बट जो भगवान में मानते भी है उनमें 80 टू 90% मेजोरिटी लोग ब्रह्मवादी है। ब्रह्मवादी मतलब जो भगवान को निराकार, फॉर्मलेस मानते हैं कि भगवान का कोई फॉर्म ही नहीं है। He is just a ray of light. So it's a big thing अगर 80% लोगों को भी ऐसा लग रहा है तो ठीक है। दैट इज वाई हमको करेक्ट कंप्लीट नॉलेज में रहना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पर एक और हाईलाइटेड पार्ट है कि जो भक्तस है वो भगवान का फीचर को जानते हैं, द टॉप मोस्ट ट्रांसेंडेंटलिस्ट। तीनों सीढ़ी गलत नहीं है, लेकिन सबसे टॉप में आता है वो लास्ट सीढ़ी, ठीक है। तो सब्जेक्ट मैटर सेम ही है बट लेवल अलग अलग है। इधर हमको एक और चीज समझने को मिली कि भगवान वर्ड का मतलब क्या है, जिसके पास छह ऑप्युलेंसेस होती है। ऑल वेल्थ मतलब all riches, all fame, all beauty, all knowledge, all renunciation मतलब त्याग करने की क्षमता रखना, I can live without it, मैं अटैच नहीं हूं किसी चीज से। एंड लास्ट में ऑल स्ट्रेंथ। हमने देखा कि सात साल मतलब बहुत ही कम वर्ष में, बहुत ही कम आयु में भगवान ने अपना सबसे वीक लिम्ब मतलब L I M B limb, body part, left hand का ये जो छोटा फिंगर है, लिटिल फिंगर, इससे गोवर्धन पर्वत को उठा लिया था। आज के डेट में हम लोग गोवर्धन परिक्रमा करते हैं तो 21 किलोमीटर हमको सरकमफेरेंस लगता है लगभग लगभग। तो कितना विशाल होगा गोवर्धन पर्वत सोचिए, उसको भगवान ने उठा लिया था। ब्यूटी, स्त्री पुरुष हर टाइप का जानवर जीव जंतु सब भगवान से आकर्षित थे, ठीक है। सो नॉलेज, अगर नॉलेज की हम बात करें तो भगवान ने भगवत गीता में कुछ जो अराउंड 500 श्लोका जो बोले, आज भी बड़े बड़े जो uh, ब्राह्मण है, इवन विज्ञान वैज्ञानिक भी जो है, they are trying to decode and understand, getting further into the depth of the topic, आज भी कोशिश कर रहे हैं। So he has all these opulences. अब यहाँ पर एक प्लीज आप नोटिस करिएगा, right, the supreme personality possesses all riches, all strength, all fame, all beauty, all knowledge and all renunciation. ये छह ऑप्युलेंसेस है भगवान के।
हम इंसानों में भी ये ऑपुलेंसेस कहीं ना कहीं होते हैं। कोई है जो वेरी रिच बिजनेसमैन है, ठीक है, जैसे मुकेश अंबानी, कोई वेरी पावरफुल पॉलिटिकल लीडर है, जैसे Narendra Modi is the prime minister, कोई वेरी ब्यूटीफुल है, जैसे शाहरुख खान को लोग बहुत हैंडसम बोलते हैं, कोई वेरी फ़ेमस है, जैसे कोई फलाना सिंगर है, अरिजीत सिंह, वो बहुत फ़ेमस सिंगर है, कोई बहुत लर्नेड है, ठीक है, जैसे हम लोग मानते हैं डेरेक ओब्रायन बचपन में he was a very genius person, ठीक है, uh, या फिर आज के डेट में कोई साइंटिस्ट है, जैसे इसरो के जो चीफ है, उसको हम बहुत लर्नेड मानते हैं, बहुत नॉलेजेबल है, एंड वेरी मच डिटैच, बहुत वैराग्यवादी, जैसे हम हमारे गुरु महाराज श्रील प्रभुपाद को मानते हैं, वो लोग डिटैच मोड में रहते हैं, उनको संसार से अटैचमेंट नहीं होती है, they are transcendental to that. ये वर्ड याद है ना, ट्रांसेंडेंटलिस्ट। सो अलग अलग स्पिरिचुअल लीडर्स हमको मिलते हैं, तो हम देख सकते हैं कि ऐसे इंसान हैं काफी सारे, but they are very very rich, very this very that. आज वो प्राइम मिनिस्टर है, कल को हो सकता है वो उपाधि उनके पास नहीं, किसी और के पास चले जाए। आज वो वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन का टाइटल होल्डर है, कल को किसी और को मिल जाएगा। पहला बात तो ये टेम्परेरी है, दूसरा बात ये अपने आप में ऑल भी नहीं है। भगवान के पास ऑल है, इनके पास एक लिमिट तक है, वेरी, ठीक है। That is the difference between jivas and भगवान, ठीक है। लास्ट में हमने एक चीज पढ़ी थी, ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिरादिर गोविंद सर्व कारण कारण। सच्चिद आनंद, ये तीन वर्ड का मतलब क्या होता है हमने डिस्कस किया था। सत मतलब इटर्नल, जो ब्रह्मवादी होते हैं उनको सिर्फ सत फीचर दिखता है, ब्रह्म ज्योति में इटर्नली चले जाएँगे। चिद मतलब नॉलेज, सत और चिद ये दो चीज मिलता है परमात्मावादी को, सेकंड वाले को, मतलब eternity plus knowledge. And last में जो भक्त होता है, जो भगवान को मानता है, उसको सच्चिद और आनंद, आनंद मतलब हैप्पीनेस भी मिल जाता है एज विग्रह फॉर्म। विग्रह मतलब पर्सोनिफाइड, क्योंकि ब्रह्म ब्रह्म ज्योति वालों को लगता है ना कि भगवान निराकार है, बट विग्रह भगवान का एक फॉर्म। ये मैंने जो आपको दिखाया था यहाँ पर, सत फीचर खाली यहाँ तक समझ पाते हैं इटर्निटी। सत चित मतलब इटर्निटी प्लस नॉलेज, वो यहाँ तक ले जाएगा परमात्मावादियों को। सच्चिद आनंद जिसके लिए हम सब भागते हैं, हैप्पीनेस, वो ब्लिस हमको एकदम टॉप में मिलती है। ये था हमारा डिस्कशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। हमने सिर्फ दो श्लोकास किए थे जानबूझकर, because extensive था ये। एक श्लोका के अंदर ही कितना अलग अलग सब्जेक्ट मैटर हमको मिल गया। And this is why Krishna is the supreme personality of Godhead. Godhead के अलग अलग पर्सनैलिटी है, राम, नरसिंहदेव, गौतम बुद्ध, मत्स्य अवतार, ये वो Narayan, but Krishna is the ultimate personality at the top. This is Satchit Anand विग्रह। इसलिए हम मूर्ति पूजा बस ऐसे ही नहीं करते। जो बोलते हैं ना कि ये तो मूर्तियों की पूजा करना है, एक पत्थर की मूर्ति को बना दिया और उसके उसको पूजा कर रहे हैं, उसके पीछे लॉजिक है। We believe that he is not निराकार, he is a personified, a vigraha form of Sat, Chit and Anand. That is why we believe in deity worship. ठीक है, ऑल राइट।
चलिए फिर लास्ट में हमने इसी पॉइंट पे एंड किया हमारे सेशन को कि 2.2 में लास्ट पैराग्राफ में भगवान उनको ये बताना चाह रहे हैं अर्जुन को कि तुम अगर इस तरह की कावर्डिस को दिखाओगे तो you are a non Aryan Aryans मतलब पीपल ऑफ़ हायर सिविलाइजेशन जिनके अंदर जो खून है वो बहुत स्पिरिचुअली कल्टिवेटेड है और वो एक ऐसी ह्यूमन सिविलाइजेशन है जो काफ़ी सुपीरियर है। उनका ड्यूटी है सबको प्रोटेक्ट करना और सबको अपनी तरह अपलिफ्ट करने का नॉट नीचे गिरा के रखो। ठीक है? सो ये क्षत्रिय हमेशा आर्यन टाइप के होते हैं। तो अर्जुन कैनॉट डू दैट ऐसा करेंगे तो he become a non Aryan और एक बहुत प्रैक्टिकल चीज़ प्रभुपाद लिख कर दे रहे हैं जो हाईलाइटेड किया हुआ है। अगर हम अपनी ड्यूटीज़ नहीं करेंगे ना तो स्पिरिचुअल वर्ल्ड में जाना तो छोड़िए, हम मेटीरियल वर्ल्ड में भी ठीक से हम लोग कुछ फ़ेमस नहीं हो पाएँगे या ठीक से कुछ कर नहीं पाएँगे अपने लिए। इसका इंपॉर्टेंस है, जैसे Arjun had a duty to fight we have our own duties in life that is what Prabhupada is trying to tell us Prabhupada never told us to leave our duties never ever so अगर हम ठीक से अपना ड्यूटी नहीं करेंगे तो स्पिरिचुअल कल्टीवेशन को भूल जाइए, आप मेटेरियली भी अपने आप को बेसिक कुछ नहीं कर पाएँगे। This is the thing now let us start with 2.3 हमारा टारगेट तो ये है because it's possible बहुत we can go till 2.7 आज का टारगेट फाइव श्लोकस देखते हैं हम कहाँ तक जा पाते हैं। सो, आप लोग प्लीज़ अनम्यूट करिए मेरे साथ उच्चारण करने का कोशिश करिएगा। ठीक है? आई रिक्वेस्ट एवरीवन ऐसे ही जब हम अपना माइक को अनम्यूट करेंगे एक दो बार संस्कृत का वर्ड्स बोलने में हम लोग गलत भी करेंगे बट धीरे धीरे इसी गलती से हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। So please unmute yourselves let us start with 2.3 Hare Krishna. क्लैब्यम
क्लैब्यं या
स्मगम पार्थ
स्मगस्म पार्थ।
नैतत्त्वे
नैत्वत्
उपपद्यते। Shit, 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 shit. Hare Krishna, am I audible? Hare Krishna, am I audible?
हाँ प्रभु जी।
ठीक है थोड़ा इंटरनेट का इश्यू हो गया बट कोई दिक्कत होगी तो आप मुझे बोल दीजिएगा। ओके थर्ड लाइन शूद्रम हृदय
शूद्रं
दौर्बल्यम
दौर्बल्यं
द्वैतो त्विस्थ परन्तप।
Hare Krishna, am I audible now? आवाज आ रही है? ठीक है, ठीक है।
यस।
I am so sorry, internet का इश्यू हो गया था। So thank you so much, very well recited. क्लैब्यमस्म गम पार्थ नैतत्वय उपपद्यते क्षुद्रम हृदय दौर्बल्यम त्वक्त्वतिस्थ परंतप। ये श्लोका कौन बोल रहे हैं? Who is reciting this shloka? अभी किनका उवाच चल रहा है?
भगवान।
ठीक है, श्री कृष्ण उवाच 2.2 से वही चल रहा है। तो अब क्या बोल रहे हैं भगवान Krishna? O son of Pritha, do not yield to this degrading impotence. It does not become you. Give up such petty weakness of heart and arise, O chastiser of the enemy. सबसे पहले भगवान ने उनको पृथा वर्ड दिया है, इसका एक वजह है, बस ऐसे ही उनको अर्जुन बोल सकते थे। उनको याद दिला रहे हैं वो कि you are the son of Pritha. कौन है पृथा? उनकी माँ कुंती। कुंती जी का पहले जो नाम था वो था पृथा, ठीक है। और कुंती जो है उनका एक ब्रदर, उनका एक भाई था जिनका नाम था वासुदेव। सो, और कौन है वो? देव की, आपको याद होगा भगवान की, हम लोग एक बोलते हैं यशोदा मैया, ठीक है। दूसरी उनकी बायोलॉजिकली मदर कौन थी? एनीवन?
देवकी।
बायो, बायोलॉजिकल पेरेंट्स कौन थे? Sorry, anyone wants to try?
Devaki और नंददेव।
Devaki और नंददेव।
नंद बाबा।
एनीवन? ऋत्वी जी, कोई, कोई हमें बताएगा कि उनके दो बायोलॉजिकल पेरेंट्स कौन थे और उनके दो बाद में जो केयर कर रहे थे वो पेरेंट्स कौन थे? ओके, वृद्धि जी,
Hare Krishna प्रभु जी, उनके बायोलॉजिकल पेरेंट्स देवकी और वासुदेव थे और जो उनके केयर करते थे वो अ, ब- अम, यशोदा और नंदा जी थे।
Nand Maharaj, correct, thank you so much Vriddhi ji. Devaki and Vasudev उनके बायोलॉजिकल पेरेंट्स, ठीक है। उनके जो पिता थे वासुदेव, बायोलॉजिकल फादर वासुदेव, उनकी बहन थी कुंती जी। मतलब Arjun and Krishna were cousins. कैसे? अर्जुन की, अर्जुन की मम्मी और कृष्ण के biological father Vasudev, they were brothers and sisters, ठीक है। सो भगवान उनको याद दिलाना चाह रहे कि तुम पृथा पुत्र हो, तुम्हारी माँ कुंती एक क्षत्रियाणी है। क्षत्रियाणी मतलब she is the daughter of a Kshatriya, she is from a royal household, ठीक है। She is a queen और a princess of her time. तो उन्होंने और कुंती जी ने, हमने महाभारत का स्टोरी किया, she gone, she went through massive suffering in her life. उनको हमेशा से एक रॉयल ट्रीटमेंट मिली थी, बट जब उनका बुढ़ापा आया, पांडवस की माँ बनी, तो हमने देखा कि किस तरह से उनको जंगलों में रहना पड़ा, बहुत तकलीफ हुई उनको।
ठीक है? जिसके लिए वो हमेशा से लाइफ में इतनी प्रिपेयर्ड नहीं थी मेंटली। तो अब हमको ये समझ में आता है, भगवान उनको इंस्पायर कर रहे कि तुम अपनी माँ को देखो, उन इतने सफरिंग वो गए क्या यही देखने के लिए, और उनका खून हो तुम तो तुमको सूट नहीं करता है, हम भाई हैं, हम क्षत्रिय फैमिली से, ये हमको सूट नहीं करता है, ठीक है। So do not degrade to this, do not yield, मतलब do not give up to this degrading importance. Importance मतलब ये cowardice, it does not become you, ये तुम नहीं हो। Give up such petty weakness of heart and arise O chastiser of enemy, मतलब एनिमीज को भगाने वाला या उनको कन्वर्ट करने वाला, बुरे से अच्छा में। अर्जुन, अब मैं इसको फटाफट पढ़ूँगा। Arjun was addressed as the son of Pritha, who happened to be the sister of Krishna's biological father Vasudev. Therefore, Arjun had a blood relationship with Krishna. If the son of a Kshatriya declines to fight, he is a Kshatriya in name only. And if the son of a Brahman acts impiously, he is a Brahman in name only. ठीक है, अब यहाँ पर श्रील प्रभुपाद ने हमको क्लियरली बता दिया, जो आज की डेट में इंडिया में, आई होप आपने एक मूवी देखी होगी जिसका नाम है आर्टिकल 15 फ्रॉम आयुष्मान खुराना, ठीक है। ये 2019 की एक मूवी थी जो बहुत क्लियरली हमारे सोसाइटी को वैसे दर्शाती है जो हम टीवीज में नहीं देखेंगे या हमारी सिटी लाइफ में तो बिल्कुल भी नहीं देखेंगे। रूरल इंडिया में क्या हो रहा है, उस स्टोरी का कॉन्टेक्स्ट ये था, and that was based on a true story जो थोड़ा सा फिक्शनाइज था, कि कुछ विमेन के प्रति क्राइम हुई थी जिसका जो जड़ था, जिसका स्टार्टिंग पॉइंट ये था कि उनको अपनी सैलरी बढ़ानी थी। They were manual labourers and उनको अपनी सैलरी कितने रुपए से बढ़ानी थी, मात्र थ्री, तीन रुपए से। फॉर थ्री रुपीज, ठीक है, जब उनकी सैलरी नहीं बढ़ी, so they went on strike, later they were murdered. And ultimately इन सब का भी जड़ क्या था, there was a mental stigma in the society of caste system. उनकी जाति बहुत नीची जाति थी, they were not allowed to make demands for themselves. So जातिवाद बहुत ज्यादा डीपली एम्बेडेड है हमारे इंडियन सोसाइटी में, ठीक है। और इसी के बेस में इलेक्शंस होते हैं, वोट बैंक्स आते हैं, मतलब बहुत सिस्टमैटिक हो गया ये। Schedule caste and schedule tribes का, ट्राइब्स को प्लीज करने के लिए उनको रिजर्वेशन स्टेटस दे देते हैं ताकि उनके तरफ से वोट्स आ जाए, ठीक है। सो यहाँ पर अगर कोई ये बोलता है कि वैदिक स्क्रिप्चर्स के थ्रू ये कास्ट सिस्टम आया तो वो बहुत गलत इंटरप्रिटेशन है। श्रीला प्रभुपाद ने यहाँ क्लियरली लिख दिया है कि your birth will not define कि तुम ब्राह्मण हो, तुम क्षत्रिय हो, योर क्वालिफिकेशन डिफाइंस। हम लोग ना गुरु परंपरा एक फोटो रखते हैं हम लोग, जिसमें श्रीला प्रभुपाद, गुरु महाराज और उनके पहले जो गुरु थे भक्ति सिद्धांत सरस्वती स्वामी प्रभुपाद, जो श्रीला प्रभुपाद के भी गुरु थे और उनके भी गुरु के गुरु के गुरु, ऐसे डिसिप्लिन सक्सेशन है गुरु परंपरा जिनकी फोटो हमको हर मंदिर में मिल जाएगी, ठीक है।
हमारे जो वैष्णव्स है ना, जो प्योर वैष्णव्स, भले वो चैतन्य महाप्रभु के टाइम के हो या हमारे डिसिप्लिक सक्सेशन के हो, मल्टीपल एग्जाम्पल्स है ऐसे लोगों के जो actually they were from the Islamic religion, they were born into Islamic religion, they were great ministers under the, uh, under the Mughals, uh, you know court. Mughal राजा बहुत आए थे, औरंगजेब के बाद भी बहुत मुगल राजा थे, उनके अंडर मिनिस्टर्स सर्व करते थे। They were people of Islamic religion who later understood and, you know, voluntarily they became Vaishnavas. And we worship them today because of their qualification. Not, we don't care about their background and their birth. It's the least of our concern. आज भी, ठीक है, इन, क्योंकि श्रीमद् भागवतम में क्या बोला गया है कि एक चंडाल is the lowest of mankind. चंडाल मतलब in normal words a dog eater. एक डॉग ईटर भी भगवान का प्योरेस्ट ऑफ डेवोटी बन सकता है। So your qualification matters, your birth does not matter. ठीक है, that is another spiritual form of nepotism varna. So if the son of a Brahman acts impiously, मतलब गलत, then he is a Brahman in name only, बस ब्राह्मण नाम का है वो, काम का नहीं है। Such Kshatriyas and Brahmanas are unworthy sons of their fathers. Therefore, Krishna did not want Arjun to become an unworthy son of a Kshatriya. ठीक है, तो वो ब्राह्मण का एग्जाम्पल हमने लिया, वैसे ही अर्जुन को नाम का क्षत्रिय का बेटा नहीं बनना था, उसको सच में क्वालिफाइड, क्वालिफिकेशन अपना प्रूव करना पड़ेगा। Arjun was the most intimate friend of Krishna and Krishna was directly guiding him on the chariot. But in spite of all these credits, if Arjun abandoned the battle, he would be committing an infamous act. Arjun के पास सब कुछ थी, भगवान कृष्ण थे एज पार्थसारथी, वो एकदम ग्रेट पांडवस की आर्मी भी थी, उनके पास सब कुछ होते हुए भी अगर वो भाग जाएँगे बिना लड़े तो सबको यही लगेगा, सबको क्या लगेगा, एक बार हम आगे पढ़ लेते हैं। Krishna said in such an attitude that Arjun did not fit this personality. Arjun might argue that he would give up the battles on the grounds of magnanimous attitude for most respectable Bhishma ji, Bhishma Pitama and his relatives. But Krishna considered that sort of magnanimity mere weakness of heart. मैं यहाँ पर ये बोलना चाहता था, जिसको मैंने इंटरप्ट किया, अर्जुन जी यहाँ पर जस्टिफिकेशंस दे रहे हैं कि भीष्म पितामह उनके दादाजी है, it's his grandfather, और उनको कैसे मार सकते हैं वो, इन सारे लोगों को हमको अटैक नहीं करना चाहिए, या तो इनके हाथों मर जाए या तो हम लोग भाग जाए यहाँ से गिव अप करके। But Krishna was guiding him कि किसी को इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सबको यही दिखेगा कि तुम्हारे पास सब कुछ होते हुए भी you committed an infamous act.
Such false magnanimity was not approved by any authority. ये दिल से मैंने दुश्मन को माफ कर दिया, चाहे वो कोई भी हो, ये अलाउड नहीं था। ये कहीं पे भी ऐसा क्षत्रिय का कोड्स में लिखा हुआ नहीं था। You have to fight. If they are ready to fight, you also have to fight. तो क्षत्रिय गैम्बलिंग और फाइटिंग इन दोनों का चैलेंजेस को डिक्लाइन नहीं कर सकता है एक क्षत्रिय। Therefore, such magnanimity or so-called non-violence should be given up by persons like Arjun under the direct guidance of Krishna. That's it. <clears throat> Okay, now next, ये last sentence actually हमारे लिए प्रभुपाद indirectly बोल रहे हैं। ऐसा so called non violence या फिर सो कॉल्ड एक्सक्यूजेस देना from our duty should be given up by persons like Arjun. मतलब हम भी तो आज के अपने लाइफ के अर्जुन ही है ना। And if we are under the direct guidance of Krishna, it does not suit us. ठीक है, कुतः, वेयर फ्रॉम, कहाँ से आ सकता है ये हमारे अंदर if we are under the guidance of Krishna. I think it's quite a time जो हम आज सिर्फ एक ही श्लोका कर पाए। नो वरीज, हम लोग अभी थोड़ी देर में अपने सेशन को एंड करेंगे पाँच दस मिनट में। I have something for you, just give me one minute. हाँ, आप लोग प्लीज मीटिंग को छोड़कर मत जाइएगा, जस्ट गिव। Hare Krishna. ओके, सबसे पहले तो मैं एक बार स्क्रीनशॉट लेना चाहता हूँ। आप सब अपने वीडियोस को ऑन कर लीजिए please. Everyone, Krishna, Shashank, Abhinav, Ayush, Vijeta, Vidhi, Priyanshi, Kriti, Tushika, Chandrakala, Siddhi, Kritika Sharma and Bhavna. Please switch on your videos. Three, two, one. Hare Krishna. एक और। Three, two, one. Hare Krishna. ठीक है जी। The thing here is that it's our first year completing. आज एक साल कंप्लीट हो गया है। So my mother, she wanted to interact with you all and I have called her. So आप प्लीज थोड़ी देर बने रहिएगा उनके साथ, ठीक है? एंड मैं आपसे मिलूँगा अगले संडे, प्लीज बने रहिएगा, ठीक है? Just a second.
Hare Krishna. Hare Krishna.
Hare Krishna माता जी।
Hare Krishna Mata ji.
कैसे हैं आप लोग? Hare Krishna. कैसे हैं आप लोग?
हाँ, Hare Krishna माता जी।
Hare Krishna. सो, आज आप लोगों का वन ईयर कंप्लीशन हुआ है। So congratulation all of you. और आप लोगों ने एक साल तक कंटिन्यू कर लिया क्लास, अनबिलीवेबल। मुझे बिलीव नहीं था, लग रहा था कि सब बच्चे हैं, थोड़े दिन के बाद में इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा, बट कहाँ आप लोग नॉर्मल क्लासेस से अभी भागवत गीता में आ गए हैं, तो एक बहुत बड़ा प्रोग्रेस है। ऐसा प्रोग्रेस भागवत गीता क्लास आप लोगों की उम्र में बहुत कम बच्चे कर रहे हैं भागवत गीता, और वो भी systematic study, shloka by shloka. So you all are really very fortunate, and even Pranav is fortunate कि आपके साथ साथ वो भी सीख पा रहा है, because for teaching learning is very much required ना। जब वो पहले खुद सीखेगा तो वो सिखा पाएगा। तो आप सबका हमारे, आप सब हमारे देश का फ्यूचर हो, कल का भविष्य हो, और अगर आप सब भागवत गीता समझते हुए आगे बढ़ोगे अपने लाइफ में, डेफिनेटली डेफिनेटली आप लोग बाकी बच्चों से बहुत अच्छा प्रोग्रेस करोगे। क्यों? दो रीजन है। आज का जो मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम है वो हमको सिखा रहा है क्या? क्या सिखा रहा है? कुछ है आइडिया? एनी आइडिया क्या सिखा रहा है हमारा मॉडर्न एजुकेशन हमको? Yes Disha ji,
माता जी, मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम हमें सिर्फ सक्सेस के पीछे भगा रहा है कि हमें सिर्फ लाइफ में कुछ अच्छी पोजीशन अचीव करनी है, ना कि हमारे स्पिरिचुअल हेल्थ या फिर मेंटल हेल्थ पे ध्यान देता है।
वेरी नाइस। Shrivas ji,
हम्म, Hare Krishna माता जी।
Hare Krishna.
अ, अ, मुझे मुझे इस क्लास में बहुत एक शिक्षा मिली है कि मतलब क्या बोले हैं कि जो प्रभु जो हमको जो शिक्षा देता है, मतलब जो हम कुछ जान नहीं पाए, जो जो डीपली जो हम जान सकते हैं, वो प्रभु ने हमको मतलब सब कुछ बता दिया है। तो यही मेरा मतलब यही मैं धन्यवाद है प्रभु से और माता जी से।
Thank you. तो एक्चुअली हमारा प्रेजेंट मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम हमको सिर्फ सिखा रहा है how to earn. Today's modern education system is a learning for earning, है ना? कैसे बड़ा आदमी बनना है, खुद को भूल कर भी दिन रात मेहनत करो, कैसे बड़ा आदमी बनना है, सिर्फ मॉडर्न एजुकेशन इसी पे फोकस कर रहा है। यानी all our learnings are focus towards earning. कमाओ, अच्छा कमाओ, कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में सक्सेस होना है। हमें फेल्यूर एक्सेप्ट करना तो सिखा ही नहीं रहा है। हम लोग कई बार हम लोग सक्सेस होते हैं, कई बार हम लोग अनसक्सेस भी होते हैं। हमें फेल्यूर एक्सेप्टेंस करना तो सिखा ही नहीं रहा है मॉडर्न एजुकेशन। इसी वजह से हमारे जो छोटे-छोटे यंग बच्चे डिप्रेशन, सुसाइड, डिप्रेशंस के और ना जाने कितना टाइप का टेंशन का शिकार बन रहे हैं। क्यों? क्योंकि दोनों पक्ष नहीं सिखाया जा रहा है। खाली क्या दिखाया जा रहा है, वो आदमी बड़ा बन गया, वैसे बड़ा बनना, उसके जैसे बड़ा बनना। उसके पीछे का जो फेल्योर वाला जो स्टोरी था जिससे वो आगे बढ़ा, वो तो हम अवगत ही नहीं है। और सिर्फ कंपटीशन वर्ल्ड में, जैसा कि अभी बताया दिशा जी ने, कि सिर्फ कंपटीशन वर्ल्ड में कैसे सक्सेस होना है, खाली इसी का राज है। फेल्यूर से कैसे सक्सेस होना है वो नहीं सिखाया जाता है। पर भागवत गीता हमें दोनों पार्ट सिखाता है, कैसे जीना है और कैसे मरना है। So you are very fortunate कि from the very beginning age of your life आप लोग ये सब सीख रहे हैं, सो that जो चीज मॉडर्न एजुकेशन नहीं दे रहा है, रियल लाइफ, जो रियल लाइफ पोजीशन है वो भागवत गीता से आएगा। हमारे जीवन में फेल्यूर भी होगा, हमारे जीवन में बहुत चीज हम जो नहीं चाहते हैं वो भी आएगा, और जो हम चाहते हैं वो नहीं भी आएगा। How to cope up with all this situations. तो क्या होता है, जब आदमी को सिर्फ सपना ही सपना, सपना ही सपना दिखाया जाता है और वो सपना अगर पूरा नहीं होता है या टूट जाता है तो आदमी भी टूट जाता है। लेकिन भागवत गीता हमें सिखाता है कि सपने के बाद भी एक दुनिया है जहां नया प्रोग्रेस किया जा सकता है। हमेशा याद रखना है, हमें अच्छा इंसान बनना है, सबसे पहला क्राइटेरिया। अगर हम एक अच्छा इंसान हैं तो सोसाइटी में बेस्ट कंट्रीब्यूशन है हमारा सोसाइटी को।
अच्छा माता जी
यस
हाँ बस एक सवाल है क्या बोलते हैं हाँ मेरे क्लास में एक दोस्त है क्या बोलते हैं ना तो वो कोई धर्म को मानता है वैसे वो नास्तिक है तो उसने बोला मैं किसी भगवान पर विश्वास नहीं करता मैं उसको बहुत समझाता हूँ पर ना वो कुछ मानते। तो माता जी यही है कि आ, मतलब प्रभुपाद ने तो कहा है जो लोग आ, मतलब कर्म जो करते हैं हमें भी भुगतना पड़ेगा। जैसे कोई स्वर्ग जाता है कोई गोलोक धाम जाता है कोई नरक जाता है। तो यही मतलब प्रभुपाद ने बोला है कि अगर हम कर्म भी कर रहे हैं अगर नरक जा रहे हैं तो यही मेरा एक डाउट था कि मेरा दोस्त है बहुत अच्छा है सब कुछ ठीक है पर वो भगवान को नहीं मानता तो क्या वो नरक जाएगा या स्वर्ग?
हाँ देखो सबसे पहला तो है प्रभु कि प्रभुपाद ने सिर्फ़ नहीं कहा है ये शास्त्र भी कहते हैं। प्रभुपाद ने तो वही कहा है जो शास्त्र कहते हैं है ना? तो शास्त्रों में कहा गया है every action has an equal and opposite reaction ये डेफिनेट है। पर आपके फ्रेंड भगवान को नहीं मानते हैं उसका बहुत सारा रीजन हो सकता है। कुछ उनके साथ घटना दुर्घटना या उनका फैमिली बैकग्राउंड में कुछ ऐसा है जो उनको वैसा इम्बाइब नहीं किया गया है। पर इसका मतलब ये नहीं कि वो मानता नहीं है तो वो कभी मानेगा ही नहीं। वो मानेगा।
नहीं नहीं माता जी आ, वैसे यही है कि मतलब प्रभुपाद ने जो बोला है कि अगर आ, अगर मतलब कि परिवार में परिवार में जो बिहेव जो होता है मैनर्स और और परिवार का जो उनका जो मतलब कि जो आ, क्या बेटा ये सब वो लोग सीखते हैं आ, उनके माँ और मम्मी से। तो यही है कि मेरा मेरा दोस्त भी तो मतलब उनको जो शिक्षा दिया है तो मतलब कि तो उनका मम्मी और पापा ने दिया है ना पेरेंट्स ने। तो यही है कि मतलब क्या ये अ, क्या ये उनका माता पिता का अ, सही कर रहे हैं या नहीं? तो ये
नहीं नहीं ऐसा नहीं है। ये इसमें बहुत सारा फैक्टर्स है तो हम किसी को भी ब्लेम नहीं कर सकते हैं या हम कोई एक रीजन अपने मन से नहीं घड़ सकते हैं। उसका हज़ारों रीजंस रहा होगा कि उसका अभी उसका आज का प्रेजेंट का स्थिति है कि वो भगवान को नहीं मान रहा है पर कोई एक रीजन ऐसा भी आएगा कि वो मानेगा। तो हमें क्या करता है वो नहीं मान रहा है तो उसको अलग अदर वे से जैसे प्रसाद कभी खिला दिया कभी उसको यूँ ही कुछ छोटा स्मॉल बुक दे दिया एक कृष्ण का फ़ोटो दे दिया छोटा छोटा ऐसे कभी कभी कुछ कुछ गिफ्ट दो और उनको बोलना नहीं है कि तुमको मानना ही पड़ेगा मानो मानो। और हाँ ये बात सही है स्वर्ग और नर्क नाम का चीज़ होता है। अगर हम अकॉर्डिंगली जो भगवान का बताया गया लोज है उसको फॉलो करते हैं मानते हैं तो ठीक है हम लोग भगवान के प्रिय बनते हैं। अदरवाइज़ जो जो लो नहीं मानता है एक साधारण सही है ना अगर आप सिटी का जो आपके नगर का कानून है आप उसको नहीं मानोगे तो आप बैड सिटीजन होगे आप मानोगे तो आप गुड सिटीजन होगे। तो वैसा है तो पर हम आपके फ्रेंड के लिए प्रे करेंगे और मुझे पूरा विश्वास है अगर आप अच्छे भक्ति में आओगे, बढ़ोगे और आपका भक्ति के कारण गुड कैरेक्टर, गुड आपके अंदर जो क्वालिटीज है वो जब ग्रो होगी तो वो नेचुरली इन्फ्लुएंस होगा और डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सब भगवान को मानते हैं पर एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो आपका फ्रेंड धीरे धीरे एक्सेप्ट करेगा आपके गुण देख करके, आपके अंदर चेंजेस देख करके। तो it's a big challenge for you. तो आपको क्या करना है, सिंपली अपना आचरण, अपना जो कंडक्ट ऐसा करना है, वेल बिहेव एंड एवरीथिंग, कि वो इन्फ्लुएंस हो, आपसे इन्फ्लुएंस हो और वो जाने, भागवत गीता को जाने। भागवत गीता पढ़ने के लिए भगवान को मानना जरूरी नहीं है। भागवत गीता एक गाइड बुक है जिसको सुनना ही काफी है, बाकी का काम भागवत गीता करेगा। Thank you so much. और भी किसी का कोई प्रश्न है क्या?
बोलने के लिए एनकरेज करो, बोलता नहीं।
आप लोग क्लास एंजॉय कर रहे हैं?
यस।
तो अभी क्या है, श्रील प्रभुपाद ने कहा है each one teach one. Each one teach one मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रणव प्रभु को ही सिखाना चाहिए आप लोगों को, कुछ कुछ अच्छी चीज है आप भी शेयर कर सकते हो। आप लोग आफ्टर ऑल सब एक फ्रेंड हो यहाँ पर, है ना। सो अगर आप कुछ अच्छा जानते हो या आपके साथ कुछ अच्छा इंसिडेंट हुआ है या कुछ अच्छा एक्सपीरियंस किया आपने, तो you, you must share in the class. आप लोग को रिजर्व नहीं होना है। ये क्लास कैसा होना चाहिए, मोर इंटरेक्टिव होना चाहिए, सब बोलेंगे, सब बात करेंगे, तो इसलिए छुप छुप मत रहिए। मैं कई, कई बार आप लोगों की क्लासेस बाहर से यूँ ही से सुनती हूँ, तो आप लोग बहुत शाई हो या डरते हो, डरना नहीं है। हमें, हमने ये एक्सेप्ट किया है कि हमें नहीं आता है, तभी तो हम सीखने आए हैं ना। तुम यहाँ गलत बोलेंगे, थोड़ा सा बोलेंगे, तभी तो हम सीखेंगे। और जब हम यहाँ बोलेंगे, ये एक प्रैक्टिस है, तो हम बाहर बोलेंगे, इसलिए बोलना जरूरी है। यस सुहाना, Hare Krishna.
Hare Krishna माता जी।
Hare Krishna.
मेरे कुछ क्लासमेट्स बोल रहे थे कि जो इस्कॉन है वो शिव जी को डिसरिस्पेक्ट करते हैं, और मैंने कई जगह में सुना भी है, तो क्या ये सच है?
हाँ, बहुत अच्छा प्रश्न, बहुत अच्छा, बहुत, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अम, इस्कॉन वाले शिव जी की निंदा करते हैं या डिसरेस्पेक्ट करते हैं, कई जगह आपने सुना है, पर, अ, पहली बात तो ये है कि हमने सुना किससे है, आर दे ऑथेंटिक पर्सन, क्योंकि कोई भी कुछ भी बोल सकता है, है ना। तो who are the person who are giving the certificates. जैसे मान लो मैं अगर बोलूं सुहाना अच्छी लड़की नहीं है, सुहाना बहुत उसमें डिमेरिट्स है, बहुत गुस्सा करती है, मैं कौन होती हूँ सुहाना को सर्टिफिकेट देने वाली? और क्या सुहाना मेरे सर्टिफिकेट का वेट करती है? Who the hell am I? तो सुहाना तो जानती है ना मैं क्या हूँ, तो वो अपना काम खुद करेगी, आगे बढ़ेगी। She will not stop for me.
क्यों? क्योंकि मैं ऑथराइज पर्सन नहीं हूँ आपको सर्टिफिकेट देने के लिए, है ना? वैसे ही लोग बहुत कुछ बोलते हैं, पर हमें हमारे घर की पोजीशन हमें मालूम है ना क्या है। नंबर एक बात, इस्कॉन कभी भी शिव जी की निंदा नहीं करता है, ना ही शिव जी का डिसरिस्पेक्ट करता है। निंदा मतलब क्रिटिसिज्म, ना ही क्रिटिसिज्म करते हैं ना ही डिसरिस्पेक्ट करता है। भला हम कर भी कैसे सकते हैं? शिव जी तो महावैष्णव है, the jewel of all devotees. जितने भी भक्त है ना, भक्तों के शिरोमणि है, प्राइम फोरमोस्ट है। हम तो शिव जी को महावैष्णव के रूप में पूजा भी करते हैं, हम उनको वर्शिप भी करते हैं, रेस्पेक्ट भी करते हैं। And you will not believe, हमारे घर पे अभी भी शिवलिंग है। आ जाओ, हमारे घर पे अभी भी शिवलिंग है, हम उनको रोज जल प्रदान करते हैं। हाँ, इस्कॉन वाले शिवजी और कृष्ण में भगवान कौन है वो सही सही रूप से जानते हैं, और इसलिए दोनों को, कृष्ण को और शिव को, जो रिक्वायर्ड रेस्पेक्टेड पोजीशन है उसके अनुसार वर्शिप करते हैं। कृष्ण भगवान है और शिव जी उनके महान भक्त है। कहाँ मिला? प्रूफ क्या है? तो पद्म पुराण में खुद शिव जी ने, पद्म पुराण बोल के एक पुराण है जहाँ खुद शिव जी ने अपनी वाइफ पार्वती से ये बातें शेयर की कि एक दिन उनकी वाइफ ने पूछा, आप आँख बंद करके हिमालय में किसका ध्यान करते हैं? तो उन्होंने अपने वाइफ के साथ सारे सीक्रेट्स रिवील किए जो कि पद्म पुराण में है। उन्होंने कहा कि मैं अपने परमेश्वर भगवान को स्मरण करता हूँ। हे देवी, तुम भी उस परम आराध्य भगवान का भजन करना प्रारंभ करो, स्टार्ट करो। शिव जी जो है महावैष्णव है। आप लोग को मालूम है शिव जी का नाम नीलकंठ है ना? है ना? क्यों? Any idea?
माताजी उन्होंने हलाहल विष को धारण किया था।
हम्म, कंठ में धारण किया था और जिसको पीने के साथ साथ उनका कंठ जो है नीला हो गया, मतलब आउट, वो इतना सारा पॉइजन था जिसको पीने से उनका कंठ जो है ब्लू हो गया, पूरा पॉइजन जो है यहाँ इकट्ठा हो गया। क्यों किया था? रीजन क्या था?
धरती को बचाने के लिए।
अगर वो पॉइजन धरती पे गिरेगा तो धरती नष्ट हो जाएगी, तो उन्होंने ये ग्रहण किया। एट द सेम टाइम उन्होंने अपने, उनको एक नाम दिया गया है गंगाधर। क्यों दिया गया है? हम्म, दिशा जी,
माता जी उन्होंने अपनी जटाओं में गंगा रिवर को धारण करके रखा।
क्यों किया था?
माता जी क्योंकि गंगा का गंगा का बहाव इतना ज्यादा तेज था कि अगर वो अपने नॉर्मल स्पीड में बहती तो धरती नष्ट हो जाती, इसलिए उन्होंने अपने ज- जटाओं में गंगा नदी को फंसा लिया और धीरे
सारे बच्चे बहुत स्मार्ट है, वेरी नाइस। तो हाँ यस, तो उन्होंने वेलकम किया गंगा को अपने सर पर कि मेरी जटाओं में उसको मैं स्थान दूंगा।
और धीरे धीरे एक धारा की तरह बहने दिया।
Do you have any idea कि ये दोनों काम उन्होंने लोक कल्याण के लिए किए, पर उसके पीछे पर्पस क्या था? Whom did he want to please? Why he carried the Ganga जल अपने सर पे लिया? क्योंकि जैसा उन्होंने बताया उसका मेन रीजन ये है, सर पे ही क्यों रखा? क्योंकि वो गंगा जो है आपको मालूम है कृष्ण के चरणों से, चरणों को छूते हुए निकली है, परम पवित्र, नदियों में सबसे पवित्र है। तो शिवजी ने भगवान के चरणों का जल अपने सर पर धारण किया, जिससे गंगा का महत्व और बढ़ गया। तो एक्चुअली शिव कृष्ण, कृष्ण शिव सब अपने अपने रिलेशन को जानते हैं। वी द ह्यूमन बीइंग्स वेदों को नहीं पढ़ने की वजह से हम रिलेशन नहीं जानते हैं। एंड इस्कॉन में शिव जी को महावैष्णव के रूप में उनके कंट्रीब्यूशन टू द सोसाइटी, उनका भक्ति टुवर्ड्स लॉर्ड जानते हुए बहुत अच्छे से उनको रेस्पेक्ट किया जाता है। और सिर्फ रेस्पेक्ट ही नहीं, उनको द ग्रेटेस्ट डिवोटी बोलकर उन लोग एक्सेप्ट भी कर रहे हैं। तो how can people say that we are not respecting? जब मैं अपने घर पे खुद ही शिव जी का, शिव जी को जल दे रही हूँ, और हम जब भी शिव जी के मंदिर जाते हैं तो प्रणाम भी करते हैं, उनका दर्शन भी करते हैं। सो इसीलिए अपने घर पे क्या हो रहा है खुद झांकना चाहिए। हम लोग लोगों से सर्टिफिकेट लोग ना तो देने के लिए उन लोगों को कोई राइट है, ना ही उन लोग का सर्टिफिकेट से हम लोग को डिमोलाइज होना चाहिए, है ना। सुहाना क्या है, सुहाना नोज द बेटर। तो पीपल आर द र्यूमर्स, और एक र्यूमर है इस्कॉन के बारे में कि यहाँ सारा पैसा इंडिया का लेकर के फॉरेन में दे देते हैं, ये भी सुना होगा, सुना है ना सुहाना? पर उन लोग को ये नहीं मालूम है कि फॉरेन से इंडिया में पैसा आता है। इंडिया में इतना पैसा है क्या फॉरेन में दे देगा? और फॉरेन वाले नंगे हैं क्या, भूखे हैं जो इंडिया के पैसे पे बैठे हैं? हम जाते हैं फॉरेन तो हम जब प्रभावित होते हैं, हम गरीब जैसे दिखते हैं वहां पे, और उन लोग का शिक्षा ले लेकर आते हैं, उन लोग का लाइफस्टाइल, उन लोग का पहनना, उन लोग का जैसे दिखना, उन लोग जैसे इंग्लिश में एफ एफ इंग्लिश बोलना, हम क्या देंगे?
Wrong concepts, just public को भड़काना है और कुछ नहीं है। We do respect Shiva, Shiva is very dear to Lord and Shiva has a lots of contribution for this mankind. How can we disrespect them, him, है ना? ये बात कहने की है, जो करता है ना वो जानता है कि सही क्या है। हम तो इस्कॉन के हार्डकोर फॉलोअर्स हैं, फिर हम शिव जी को जल क्यों दे रहे हैं अगर डिसरेस्पेक्ट करते तो? तो अब की बार आपको कोई बोले तो बोलना मैंने सुना नहीं, मैंने देखा है कि उन लोग शिव जी को रेस्पेक्ट करते हैं, पूछते भी हैं, ठीक है ना? एग्जाम्पल मेरा दे देना। Hare Krishna. हम सिर्फ इतना ही करते हैं सुहाना जी, हम जानते हैं कि देवी देवता कौन होते हैं और भगवान कौन है। और बाहर के लोग क्या करते हैं, देवी देवताओं को भी भगवान बोलते हैं और भगवान को भी भगवान बोलते हैं। इतना ही प्रॉब्लम है। आप मुझे एक बात बताओ सुहाना, आपके घर पे चीफ मिनिस्टर आए, ठीक है, और प्राइम मिनिस्टर आए, लेकिन आप तो चीफ मिनिस्टर को जानते हो क्योंकि वो लोकल आपका आसाम का देख रेख कर रहा है। प्राइम मिनिस्टर आया आज, फिर तो अपना दिल्ली सेंट्रल में जाएगा, आपके रिच से बाहर रहेगा। अब आपको पता है कि who is prime minister and who is chief minister, पर आपके घर में कोई बुजुर्ग है, मान लो कोई दादी नानी टाइप का कोई लेडी है जिसको इतना मालूम नहीं है कि उसको लगा कोई बड़ा आदमी आया है बस, तो प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर में दोनों को बोले कि एक ही बात है, दोनों एक ही बात है, और उसके पास एक ही माला है, और वो प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर दोनों बैठा है, वो चीफ मिनिस्टर को पहना देती है, मान लीजिए आपकी नानी, उसको लगता है एक ही बात है, दोनों ही बड़ा आदमी है। प्राइम मिनिस्टर को नहीं पहनाकर चीफ मिनिस्टर, मिनिस्टर को पहना देती है, आपको कैसा लगेगा?
उन्हें बताऊँगी कि प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट हाई है।
और चीफ मिनिस्टर को कैसा लगेगा वो माला पहन के, जबकि प्राइम मिनिस्टर के के लिए कुछ भी नहीं है?
उन्हें भी लगेगा कि उनसे जो हाई पोस्ट वाले उनको भी देना चाहिए।
एम्बरेसिंग फील होगा, है ना? और सिर्फ अगर प्राइम मिनिस्टर को पहनाते, चीफ मिनिस्टर को नहीं भी पहनाते, तो आपको भी मालूम है एक ही माला है, एंड चीफ मिनिस्टर को भी कोई शिकायत नहीं होता। लेकिन आपकी नानी क्योंकि जानती नहीं है तो दोनों ही बड़ा आदमी है, किसी को पहना देने से भी एक ही बात है, हम तो इसका ही फोटो ज्यादा देखते हैं बाहर आसाम में, तो यही हमारे लिए बड़ा आदमी है। Is it true? नहीं। We must know the post and position well, and as per our knowledge if we'll respect them, then both will be satisfied and no one will feel offended. Even you will also not feel offended.
The same thing is with the people, innocent people. They have never been through shastras, scriptures, so they are confused who is God. जबकि in all religion the common saying is अल्लाह एक है, भगवान एक है, गॉड इज वन, है ना। सिर्फ हम लोग सो कॉल्ड हिंदुइज्म में सब भगवान एक है, ऐसा कॉन्सेप्ट आ गया, जबकि सभी जगह है कि भगवान एक है, और सिर्फ हमारे कॉन्सेप्ट में ही है कि सब भगवान एक है, means too many gods and they are one. It is we people who are innocent and we are creating a havoc in the society. भगवान एक है। भगवान कृष्ण ने भी भागवत गीता में दावा किया है, अहम बीज प्रदा पिता, आएगा आप लोगों के बाद में। हम नहीं जानते हैं, इसलिए हम लोग कॉमन सेइंग में भगवान और देवी देवताओं का फर्क नहीं जानते हैं, बस यही डिफरेंस है। आई होप कुछ समझ में आया, थोड़ा बहुत आया क्या?
माता जी।
कोई भी डाउट हो तो फिर पर्सनली मुझसे बात भी कर लेना, ठीक है। God is one. All in all so-called religion, they are fully convinced with the philosophy God is one. Only we people, so-called Hindu, we are confused who is God. Shiv ji को देखते हैं शिव जी बड़ा, बालाजी को देखते हैं बालाजी बड़ा, दुर्गा जी को देखते हैं दुर्गा जी बड़ा, कृष्ण को देखते हैं कृष्ण बड़ा, कंफ्यूज ही रह जाते हैं हमेशा।
माता जी मेरा भी एक क्वेश्चन था।
हम्म, पूछिए।
वो अ, मैंने शायद से एक बार को यूट्यूब में देखा था ना कि उसमें एक वीडियो दिखाई थी, उसमें बताया गया था कि एक अ, शिवजी तो नहीं, एक शिवलिंग बताया गया था कि शिवलिंग से ही अ, अव्र अ, मतलब उत्पत्त उत्पत्ति हुई है अ, ब्रह्मा जी की और विष्णु जी की, तो उन दोनों के बीच में देन लड़ाई हो जाती है कि कौन ज्यादा पावरफुल है। देन शिव जी कहते हैं कि ये शिवलिंग का जिसने पहले एंड खोज लिया तो वो ज्यादा पावरफुल हो गया। तो फिर ब्रह्मा जी लाइक चीटिंग मतलब झूठ बोल देते हैं, तो तब उनको श्राप देते हैं शिव जी जी कि मतलब वो कम कि उनकी पूजा नहीं हो पाएगी। तो ये क्या ये सत्य है या इसको भी दिखाया गया है?
नथिंग लाइक that, nothing like that. ये जस्ट uh, मतलब वो क्या बोलते हैं ना, फेक इंफॉर्मेशन है, मतलब फेक बातें हैं। और <coughs> फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, जो व्हाट्सएप और जो सब बहुत सारा यूट्यूब में ना, ऐसे ही कोई भी कुछ भी बोल देता है भाई, बस बोलना है बोलना है। और हम लोग इतने बेले हैं कि बस सबका ही सुनते रहते हैं, और जितना सुनते हैं उतना ही कंफ्यूज होते हैं।
I mean eighty percent of the no मतलब News या जो भी आप बोलो they are fake eighty percent only twenty percent जो है वो सही है। मैं आपको एक लाइव एग्जांपल अपना खुद का पर्सनल एग्जांपल देती हूँ। हम अभी थोड़ी देर ही पहले आ, मतलब हम लोग को एक मार्केट जाना था लेकिन हम घर से आठ बजे निकले और हमको मालूम है साढ़े आठ बजे बंद हो जाना है। तो हम लोग ने सोचा कि गूगल से शॉर्टकट रास्ता देखते हैं। तो गूगल बाबू को खोला और उसमें सर्च किया। तो जैसे जैसे गूगल बोल रहा है turn left in hundred metres now ten right ऐसे ऐसे करके हम जा रहे हैं। जाते जाते वहाँ पर आगे एक बड़ा सारा बोर्ड मिला रोड इज़ क्लोज्ड और उसके बाद में वो गूगल बोलना ही बंद कर दिया। बोला, अब बोल, अब क्या बोलेगी? ना, अब नहीं है, कुछ नहीं। तो ये हालत है अपना। ठीक है? Don't believe only authentic sources पे बिलीव करना है otherwise we will end up with wrong informations and confusions आप लोगों के पास अगर टाइम रहता है, कभी श्रील प्रभुपाद के इंग्लिश लेक्चर्स को सुनिएगा। जिन लेक्चर्स को सुन करके जो हिप्पीज हैं, हैप्पी हुए हैं। जिन लेक्चर्स को सुन करके नास्तिकों का भी हृदय परिवर्तन हुआ है। जिन लेक्चर्स को सुन करके लोगों का भगवान के ऊपर फेथ बढ़ा है। आप श्रील प्रभुपाद के छोटे छोटे आजकल बहुत सारे लेक्चर्स हैं आपके दो मिनट, छह मिनट, पाँच मिनट के। Try to listen one lecture at least once in a week और कब करना है पता है? वेरी सिंपल कोई पढ़ाई डिस्टर्ब नहीं करनी है, कोई अपना एक्टिविटीज़ डिस्टर्ब नहीं करना है। खाने के टाइम में मोबाइल या लैपटॉप रख लीजिए अपना डाइनिंग पे, सुन लीजिए। एंड हम लोग क्या करते हैं जनरली सुबह सुबह मॉर्निंग में बाथरूम में इट इज़ मतलब नॉर्मल प्रोसेस की दस पंद्रह मिनट लगता है, आप फ्रेश अप होते हो पूरा। पंद्रह मिनट में एक लेक्चर आप श्रील प्रभुपाद का सुन सकते हो। डेली एक रूटीन बनाइए। श्रील प्रभुपाद जैसे शुद्ध भक्त का डायनामिक लेक्चर सुनिए, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएँगे धीरे धीरे ठीक है? So don't disturb your educations otherwise लोग क्या बोलेंगे? ए, ये लोग पढ़ाई लिखाई कुछ नहीं करता है। तो वो और एक लोगों को एक गलत सेइंग मिल जाएगा। इस्कॉन वाले बच्चों को खराब कर देते हैं, पढ़ने नहीं देते हैं, लिखने नहीं देते ये नहीं मालूम है कि बच्चे जो हैं, ऐसे पढ़ने वाले होते तो ऐसे ही पढ़ लेते, है ना? उनको पढ़ना ही नहीं है तो इसको उनका बहाना हो गया। तो हम चाहते हैं आप एक सोसाइटी के लिए एक बेस्ट एग्ज़ाम्पल बनो। देखो, बच्चे, छोटे लाइफ से, चाइल्डहुड लाइफ से हम भक्ति और अपना जो डेली रूटीन लाइफ जो है बहुत अच्छा बैलेंस कर रहे हैं।
सो अच्छा तो फिर आज के लिए लीव करें?
बंद हो जाएगा बंद करो।
क्योंकि हमारा लैपटॉप जो है ओनली वन परसेंट चार्ज और लाइट नहीं है। ठीक है आई होप आप लोग इस जर्नी को आगे कैरी फॉरवर्ड करेंगे और अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स को भी उनके जो मिसकंसेप्शंस है दूर करेंगे। आपकी कोई भी कंफ्यूजन हो, आप लोग डायरेक्ट मुझे व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज छोड़िए। I will try to find out the solution और हम मिल करके और भी बच्चों को भगवान के प्रति एटलीस्ट उनकी जो मॉरल लाइफ।